सभी को मेरा नमस्कार, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Parveen Dhundwa में। फिर हाजिर हैं एक और बड़ी अपडेट के साथ। अपडेट है साथियों हरियाणा में एच के कर्मचारियों के लिए। आप सभी को बता दें कि सभी एच के कर्मचारियों का सैलरी के साथ साथ ईपीएफ कटता है और वो किस प्रकार से अपडेट होता है, उसके बाद एक मैसेज आता है और कितने रुपए एच के कर्मचारियों के अपडेट होते हैं ईपीएफओ में। उसके बाद बताएँगे साथियों किस प्रकार से मैसेज आया है और किस प्रकार से आप चेक कर सकते हैं और कौन से महीने के जो ये पैसे हैं वो एच के कर्मचारियों के खाते में डालने का काम किया गया है। तो जानकारी के लिए आप वीडियो को लास्ट तक आप जरूर देखें। चलिए शुरू करते हैं। तो साथियों जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, इस प्रकार से ईपीएफओ की तरफ से एक मैसेज भेजा जा रहा है हरियाणा कौशल रोजगार निगम के कर्मचारियों के लिए और जो ईपीएफ है वो उनके अकाउंट में डाल दिया गया है। लेकिन आपको बता दें यहाँ पर जो एच के का अकाउंट नंबर है वो भी दिया गया है, आपकी जो पासबुक है उसका नंबर दिया गया है और बैलेंस भी दिखाया गया है। आप टोटल चेक कर सकते हैं कि आपका ईपीएफ कितना जमा हो गया है। उसके बाद यहाँ पर तेईस सौ पचास रुपये दिखाए गए हैं और ये मैसेज अगस्त का आया है। लेकिन आपको बता दें ये अगस्त महीने का ईपीएफ नहीं है। बहुत सारे साथी कहेंगे कि मैसेज अगस्त में आया, लेकिन ये जुलाई महीने का ईपीएफ है जो कर्मचारियों को भेजा गया है और अगस्त के महीने में मैसेज आया है। तो यहाँ पर कंफ्यूज ना हो, क्योंकि बहुत सारे साथी कमेंट करेंगे कि अभी तो सैलरी भी नहीं आई, अगस्त का कैसे आ गया। तो अगस्त का नहीं है साथियों, ये जो ईपीएफ है वो जुलाई महीने का ईपीएफ है और अपडेट हुआ अगस्त में। तो इस प्रकार से आपके खाते में तेईस सौ पचास रुपये डाले गए हैं, जिसमें आपको बता दें आपकी सैलरी से अठारह सौ रुपये काटे जाते हैं। उसके बाद इसमें पाँच सौ पचास रुपये और जोड़ दिए जाते हैं, तो तेईस सौ पचास रुपये आपके खाते में एक महीने का ईपीएफ जमा होता है। ये आप नोट कर लें। बहुत सारे साथियों के इस प्रकार से मैसेज नहीं आते हैं, तो आप अपना ईपीएफ में अकाउंट में जो नंबर है, मोबाइल नंबर, वो अपडेट कर लें। उसके बाद से आपको आपका टोटल बैलेंस और ईपीएफ का जो मैसेज है इस प्रकार के शो हो जाता है। और आप ध्यान रखें साथियों, यदि आपका ईपीएफ जमा नहीं हो रहा है तो आप तुरंत प्रभाव से अपने डीडीओ से संपर्क करें और वहाँ से चेक कराएँ कि किस कारण से आपका ईपीएफ जमा नहीं हो रहा है, क्योंकि कच्चे कर्मचारियों के लिए ईपीएफ ही एक जमा पूंजी होती है, अन्यथा सैलरी तो आप सभी को पता है कितनी है, वो साथ के साथ लगते रहती है। तो ये बड़ी अपडेट आपको देनी थी साथियों। बड़े कंफ्यूज थे साथी कि अभी तो अगस्त महीने की सैलरी नहीं आई है और अगस्त महीने का ईपीएफ कैसे जमा हो गया। तो ये जो ईपीएफ है ये जुलाई महीने का है। तो इस प्रकार से साथियों वही आपका ईपीएफ अभी तक जमा हो रहा है। सैलरी बढ़ोतरी के बाद जो ईपीएफ में बढ़ोतरी होनी थी वो नहीं हुई है और ना ही सैलरी में बढ़ोतरी हुई है। जैसे ही कोई बड़ी अपडेट आएगी आपको बता दिया जाएगा। तब तक के लिए चैनल से जुड़े रहें। और उसके अलावा आपको बता दें साथियों, हमने हरियाणा।